हां जी बच्चों हुन दे लेक्चों से स्टार्ट कर रहे हैं केमिकल रेक्षिंस नाइट्रो कंपाउंड से प्रेपरेशन ओ फिजिकल प्रपर्टी अपा अल्री डिस्क्स कर लिए ने सो इस्ते विच जिड़ा सब तो इंपोर्टन्ट केमिकल फीचर है नाइट्रो गृप्दा याट इस हुन तक नि टोमेरीजन तो इस से पढ़ी सिए एक कुई टाइप पढई है gosto ौनल kटरोकॉंड से लिए फेटिक निटिक कमपाउंड जिड़ा फिच अल्रु पलाईट में हुघ था लेक्डरोईं ग्रफेव फिच इस की जि gagner और इलेक्ट्रोण विड्रोइंग गुट्छ होएगी तक कारणठों पंडेरा है वीग हो होई दाया और इलेक्ट्रोण लेक्ट्रोण स्थेंट हो सकति है जिस जिनल तेनल पॉझे होगी जबेसेट्री बाइस सुख्चर्ण रिजन थे नाइटर गूपिब्लेक्ट्रों विद्रोंट्रोंग रूप इंडार कर देखेएएए विद्रोंगे कई चित्रौ फिर्टोंगएंद असीच अइसिटीच टॉटोंगल दॉब्ल बॉंड एंड और एथे OH चार्ज हेगा और एथे O negative तो एथे positive चार्ज रहा है और it remains as such क्योंकि उसे पर कोई फर्क नहीं आएगा इस दिना हुंड़ेदे सारे कुल दो structures बनियाने इन्हों असी nitro form कहने है या pseudo acid form कहने है और इसनों असी ऐसी nitro form ऐसी nitro form या iso nitro form या फिर असी इसनों इवन nitronic acid form भी कहने है ठीक है तो असी इसनों किसे भी त्रिक नाल असी define कर सकते है इनना दोना form जे विच्चों केड़ी form जादा stable है ता असी एगाल करांगे कि तोटोमेरिजम दे विच इकलिब्रिया है that lies towards left क्योंकि इकलिब्रियम या इरो है वह इस तरफ दिखाया है ता इसे या लेंथ हो जाद दिखाया है फॉर्वर्ड एक्षिन चोटी दिखाया है इसर इसन नहीं है कि जाज stable है और क्यों जाज टेब्र है क्योंकि इसे विच within the group जो है वो resonance हो रही है जड़ी कि इस case वीच absent है सो एतवी नैट्रो नीथेन थि शो कर सक दिया है नाइट्रो प्रोपेन शो कर सक दिया है बटागर सिनाइट्रो बंजीन दीघल कर दिया ज़िजे वीच halfa काबनता है बट उसे कोई alpha hydrogyn नहीं है ता उसे बिच ए टोटोमेरिजम नहीं होएगी। So second property जो है that is acidic nature, उसे reason अगर से continue करिए। सानु पता है कि एड़ा group है, electron withdrawing group है, जिसे नाल electron से विड्रो होएगी, minus I, minus R effect, और A electron से साहते विड्रो होजेगी, जिसे ना carbon hydrogen bonded है, weak bond होजेगा, and these hydrogen's are weakly acidic in nature, so when we add strong base like sodium hydroxide or potassium hydroxide, the acid base reaction होजेगा, और a nitro compound is the which dissolve होजेगा, because of the formation of salt, ता इसे प्रोटोन जो है, withdraw होजेगा, इसे नेगेटिव चार्च, और इसे जिए अगे फदर resonance होजेगी, तो सारे कुल एक दो resonating structures बन जन गया, और इसे sodium आइन, sodium इस case विच इथे attach होजेगा, अगर से यवली structure दिखा रहे हैं था, इसे किसी भी oxygen ते attach हो सकता है, तो असी किस तरह दसाद है कि nitro compound estic nature है, पहले तही रिजन है कि minus eye effect ना ले bond weak हो रहे है, तो hydrogenated है, वह weakly estic है, second जो रिजन है कि data resulting cytokal 9 बन रहे है, that is resonantly stabilized, so that's why these are estic nature, बट अगर असी compare करी estic nature, यह बहुत जा estic नहीं है, but still they are very strong acid as compared to normal comparable aldehydes and ketones, अगर असी PK values compare करी, तो इसी अगर PK value 10.2 है nitromethane दी, तो PK value जो acetone है, उसी around 20 है, so this is PK value of nitromethane and this is for acetone, the PK value already acetone दी बहुत जादा है, it means this is very less acidic as compared to nitro, especially half acidic as compared to nitromethane, but अगर असी दोन दीखाल करें, दोनों ही litmus नाल कोई भी test show नहीं काते, क्योंकि blue litmus ना strong acid ही blue litmus नो red काते है, उस्ता सरकली core features नजरान दा है कि अगर सीज़ा sodium salt बन गया है, तो उस्तों बाद अगर सीज़े विच केरफुली इसनों acidify कर दिये, तो उस नाल की होईगा, कि डिडे structure है, एते protonation हो जेगी, but क्योंकि इस limited controlled condition विच का रहे हैं तो इस तरह दे सरकल structure बन जेगी, और इस ट्रक्चर होर कुछ नहीं है, डिडेसी पर लों डिसक्रस किती सी, ऐसी नित्रफर्म होही है, तो इत means, although, if we look at the tautomeric forms, ऐसी नित्रफर्म is very less stable as compared to नित्रफर्म, but we can generate, ऐसी नित्रफर्म, in large amount, by this method, that is firstly treating the nitro compound with strong base, abstracting the acidic proton, and then by carefully acidification, we can get metastable acinitroform in large amount, उन्हें acinitroform असी बना क्यों रहे है, क्योंकि लडे acinitroform है, that is having both characters, it can act as nucleophile in some reactions, whereas in other reactions, it can act as electrophile, depending upon किसी नाल इसे अगर इसी electrofilm add कराँगे, कर सकते हैं, aldehyde से या ketone से reaction, आसी अल्यडी पढ़िया है, aldol condensation तुसी पढ़िया हुए है, so aldol condensation अगर तुसी recall करों, let us say सारे को यह वाला compound है, acetaldehyde, तो आसी यह पढ़िया सिगा, in presence of dilute sodium hydroxide और potassium hydroxide, तो इत्थी attack हो जानता है, और aldol बनता है, जे attack हो जानता है, जानता है याद होएगा, कि मैं तन दस्या सिसमें लिखना किस रहा है, यह तो इक hydrogen असी उतार देनी है, और हो hydrogen असी oxygen ते लगानी है, और यह carbon carbon bond बना देना है, इस त्रिके ना असी पोड़क्ट नो लिख सकते है, तो यह पोड़क्ट यह alpha carbon, beta carbon, so this is beta hydroxy aldehyde, और अगर सी ketone तो स्टार्ट करांगे, तो beta hydroxy ketone, अगर सी same reaction nitro compound दे विच करिए, इस रिके ना, बट starting material से दोनों ही aldehyde नहीं लेने, एक aldehyde लवांगे और एक कसी nitro compound लवांगे, इस रिके ना, तो यह जगात असी रिप्रेस करता, बाकि सारा पार्ट सीम है, तो again in presence of base, असी similar product बना सकते है, और इसे विच aldehyde दे जगाते, ऐसे सिरफ nitro group लगाया है, तो इते सारे कुल बन जगा, beta hydroxy nitro compound, तो फरक की है, सिरफ ऐसे इते nitro group attach किता है, रिड़ा की aldehyde, pure aldehyde condensation विच सारे कुल, aldehyde group सी, तो इसा mechanism की होगा, so क्योंकि इसी base add किता है, सब बलाओ, proton abstraction, in presence of base, so we are getting proton abstraction, simple acid base reaction, और क्योंकि हुने इसी वपर negative charge है, so it will act as nucleophile, so this is AC nitro form acting as nucleophile, and it will attack on some electrophilic site, जड़े की aldehyde या कीट हों, तो केस्विच काबुनिल काबन है, so CS3, C, ये थे OH, OH, so इस तरीकेना साथे को, compound बन जगा, OH की स्रा है मैं, आटली दो स्टाप सी कठे लिख रही है, followed by acidification, तो इसी बीटा-हई-ड्रोक्सी-nitro compound, इसे तरा है, second reaction, जिजे विजे निट्रो फांजी तरा करेक, nucleophilic इसी प्रॉपर टिशू होएगी, that is, Michael addition, Michael addition reaction भी असी aldehyde ketone विच प्रया सिगा, 1,2,1,4 addition, जिजे 1,4 addition है, उसनो असी conjugate addition या Michael addition करने है, तो इसे विच सेम उसी तरीकेना, असी nitro, sorry, असी nitro compound लेलांगे, base add किता, for the same purpose, और इसे simple aldehyde ketone add कन दी बजाए, असी alpha, beta, unsaturated compound लवांगे, जिसरा कि असी ही लेले compound, जिस alpha, beta, so alpha, beta unsaturated में ester लेता है, असी यथे unsaturated aldehyde लेसा दे हैं, या ketone कोई भी compound लेसा दे हैं, बट alpha, beta unsaturation होने चाहिए, so उसे तरीकेना, जिज़र सिंदिज base पावांगे, तब base ने थे proton abstract कर लेना है, negative charge, और यह negative charge ने उन carbonil carbon थे attack करने बजाए, beta carbon थे attack करेगा, क्योंकि resonance through we know, beta carbon थे भी positive charge है, so micro addition दे विच, beta carbon थे attack होएगा, और simple aldol condensation दे विच, carbonil carbon थे attack होएगा, CH double bond C, this is O negative, और इस सबा सारी को इत्थे आजेगा, इसने attack किता है, इत्थे सारी को लाजेगा, nitro compound, और उस सबाद दुबारा, totomerism होजेगी, CH2, और इत्थे दुबारा, ester group आजेगा, so इसा मतलग की बन के सारी को compound, this is alpha carbon and beta carbon, beta थे ester है, और सारी को pure nitro compound, बन चेगा, and the third reaction, under the same category is, halogenation, A-V reaction, LDH, it's a reaction, LDH कीटों देड़े, halogenation reaction से बहर डीटेल, विच पड़े से उसरे नाल मैच करता है, मैं एक बार रिवाइस करवानी है, LDH अगसी ले लिए, कोई halogen ले लिए, जिसना chlorine, again in presence of base, ये reaction की हुंदा है, कि alpha carbon तो hydrogen निकल जीगा, negative charge ये halogen ते attack करता है, तो all the alpha carbon, sorry, all the alpha hydrogen, are successively replaced by halogen, तो इसना दा product बानता सी, similar reaction is expected in case of nitro compounds, इसे विच विच फर्स टेप, base ने proton abstract करना है, negative charge, ये negative charge halogen ते attack करेगा, तो successively सारे hydrogen, जो alpha hydrogen है, they are replaced by halogens, इस तीखना सारे कुल product बान जीगा, और इस compounded common name है, that is chloropicrin, so chloropicrin जड़ा है, is a common name है, जड़ा की बहुत जगाते यूज सुन्दा है, जड़ा की insecticides है, उसे लिए यूज सुन्दा है, इवन जो tear gas है, उसे एक main component है, chloropicrin, so that's all about the reactions of acinitroform, in which it is acting as nucleophile, जाओक झाल कर सुन्य सब्स्याद जाओक